उत्तर प्रदेश में दो बेहद महत्वपूर्ण लोकसभा सीटों पर उपचुनाव हुए, फूलपुर और गोरखपुर। और जब नतीजे सामने आए तो BJP के लिए ये बड़ा सेटबैक था, क्योंकि BJP इन दोनों ही जगहों से हार गई। अब विपक्षी पार्टियां ये मान रही हैं कि ये BJP की हार की शुरुआत है और इस जीत के सिलसिले को वो 2019 तक भी बरकरार रखेंगी। फूलपुर से Samajwadi party के प्रत्याशी, जिन्होंने उनसठ हजार से भी ज्यादा वोटों से वहां पर केशव प्रसाद मौर्य की सीट पर BJP के प्रत्याशी को परास्त किया है, वो हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं स्टूडियो में। नागेंद्र पटेल, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले आपसे सवाल, आपको शुभकामनाएं देते हुए, आपको बधाई देते हुए, इस जीत का श्रेय किसे, गठबंधन को या फिर जो जमीन पर आपकी पार्टी ने कामकाज किया है, जो प्रचार किया है उसको?
इस जीत का श्रेय आदरणीय Akhilesh yadav जी को देता हूँ, Samajwadi party को, और बहन जी का आशीर्वाद था, उनको भी मैं बहुत हार्दिक बधाई और धन्यवाद देता हूँ, बहुजन समाज पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को और बहन जी को भी।
हम्म। जी, तो कितना अगर परसेंटेज में कहूँ, गठबंधन को ही तमाम लोग ये कह रहे हैं कि उसकी वजह से ही ये जीत मिली है, क्या आपका कामकाज और प्रचार कार्य इसमें जिम्मेदार रहा या फिर जो बसपा ने आखिरी समय पर आकर के आप लोगों को सपोर्ट कर दिया उस वजह से जीत मिली?
नहीं। नहीं, भारतीय जन भारतीय जनता पार्टी के नाकामियाँ और भारतीय जनता पार्टी ने जो जुमला दिया था, ज़मीन पे कोई काम नहीं किया, सिर्फ झूठे वादे किए, दो करोड़ नौकरी देंगे, रोजगार देंगे, किसान परेशान था, फर्जी जो है किसानों का ऋण कहें माफ़ हो गया, किसानों का ऋण नहीं माफ़ हुआ, नौजवान परेशान था, वृद्धा पेंशन बंद कर दिए, तमाम कर्मचारी परेशान थे, उन सब भारतीय जनता पार्टी के नाकामियों से Samajwadi party जीती है।
हम्म। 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 तो आप ये कह रहे हैं कि ये गठबंधन की जीत तो है ही, साथ ही योगी सरकार का जो कामकाज है उसकी हार भी है।
जी निश्चित वो योगी सरकार की कामकाज की हार है।
हम्म। लेकिन नागेंद्र जी, जब केशव प्रसाद मौर्य सीट पर जीते थे तो तीन लाख से भी ज्यादा का अंतर था।
जी जी।
आप जब जीते हैं तो करीब उनसठ हजार से कुछ ज्यादा वोटों से जीते हैं।
जी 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 जी।
अगर आपको लगता है कि जो गठबंधन है उसे लेकर आप लोगों ने कुछ ज्यादा प्रयास किया होता, कांग्रेस भी आप लोगों के साथ आ गई होती जो कि असमंजस की स्थिति में दिखती रही, अभी भी दिख रही है, तो क्या ये परसेंटेज, क्या ये प्रतिशत और जो ये फासला है और बढ़ सकता था?
जी जी जी। जी निश्चित बढ़ सकता था, निश्चित बढ़ सकता था।
हम्म।
एक विचारधारा के लोग अगर साथ में आते तो निश्चित फासला बढ़ सकता था।
हम्म, हम्म।
जी जी।
क्या तो आप क्या मानते हैं कि आप लोगों को और प्रयास करना चाहिए था इस दिशा में?
अब इसके लिए हमारे राष्ट्रीय नेता आदरणीय Akhilesh yadav जी और प्रदेश के नेता नरेश उत्तम पटेल जी इस पे विचार करेंगे।
हम्म।
अब ये बड़े नेताओं की बात है, इसमें क्या।
लेकिन ये जो है जीत जो मिली है नागेंद्र जी, ये कोई छोटी मोटी जीत ना मीडिया मान रही है और ना तमाम विपक्षी पार्टियां, और पूरा जो पॉलिटिकल गलियारा है इस वक्त वो इस जीत की गूंज से जो है अटा पड़ा हुआ है, क्योंकि यही कहा जा रहा है कि लगातार विजय रथ BJP का चला आ रहा था, तो जब आपने उस विजय रथ को रोकने का काम किया है उपचुनाव में ही सही, लेकिन एक संकेत दिया है कि अगर तमाम पार्टियां विपक्षी साथ आ जाती हैं तो BJP के विजय रथ को रोका जा सकता है।
जी जी। जी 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 जी।
क्या इसे लेकर के यहाँ से अब आप लोग चलेंगे?
आदरणीय Akhilesh yadav जी के Samajwadi party के किए गए कामों को इलाहाबाद में इतना Samajwadi party के समय में विकास हुआ था, पूरे सिविल लाइन का, कंपनी बाग का, और अगर Samajwadi party ने मेट्रो चलाने का वादा किया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वहाँ पे कोई भी काम नहीं किया, इसलिए जनता जो है Samajwadi party के साथ है, आदरणीय Akhilesh yadav जी के साथ है।
हम्म। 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 हम्म।
और एक बार उन्होंने जुमले से जीत लिया, वो समाजवादियों की सीट रही है, वहाँ से समाजवादी कई बार सांसद रहे हैं, तो ये कोई कहने की बात नहीं, वो समाजवादियों की सीट थी फूलपुर और समाजवादी के पास आ गई।
हम्म। हम्म।
भविष्य में भी वहाँ से समाजवादी ही जीतेंगे।
अच्छा, लेकिन पहले भी आप लोगों ने गठबंधन वाला प्रयास तो किया था, आप लोगों ने ये यूपी को साथ पसंद है, कांग्रेस पार्टी उस वक्त साथ थी, अभी हालांकि बसपा साथ में है और ये काम भी कर गया Mayawati जी का जो कॉल था, लेकिन पिछली बार कहाँ पर चूक रह गई थी?
जी जी।
विधानसभा में आप लोग क्यों नहीं कामयाब हो पाए इस प्रयास?
अब एक आध बार जादू होता है, जादू चल गया एक बार, जनता है, जनता भटक गई थी, लेकिन आदरणीय Akhilesh yadav जी के किए गए कामों को उसने देखा, तुलना किया, केंद्र की चार साल की सरकार, प्रदेश की एक साल की सरकार के कामों को तुलना किया, तो जनता को लगा कि नहीं Samajwadi party की सरकार में काम अच्छे हुए थे, Samajwadi party को वोट देना चाहिए।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
सभी समाज के सभी वर्ग के लोगों ने Samajwadi party का समर्थन किया और वोट दिया।
हम्म। हम्म। तो आप ये मान रहे हैं कि ये सिर्फ योगी जी के कामकाज के बारे में जनता ने मैंडेट नहीं दिया है, बल्कि चार साल का जो मोदी जी का कामकाज है उसको लेकर के भी मैंडेट दिया है।
जी जी, निश्चित निश्चित केंद्र और प्रदेश सरकार की नाकामियों की वजह से जनता ने जो है Akhilesh yadav के अच्छे कामों को सराहा और Samajwadi party को वोट दिया।
हाँ। हाँ। अच्छा, तो कौन-कौन से मुद्दे रहे? क्योंकि स्थानीय मुद्दे भी रहे हैं, योगी जी ने लगातार प्रचार किया था लेकिन उसका बहुत ज़्यादा असर दिख नहीं पाया, और जो केंद्र की आप बात कर रहे हैं वहां पर कौन-कौन से मुद्दे रहे जिसकी वजह से जनता ने आपको वोट दिया, आपको लगता है इन उपचुनावों में?
नहीं, वहाँ पे लोकल तमाम किसानों की समस्याएं थी।
हाँ, हाँ।
आलू जैसे कोल्ड स्टोर में छोड़ दिया किसानों ने, और साड़ और लीलगा की जो लोकल फूलपुर की समस्या है, किसानों करीब कई एकड़ जो है वहाँ पे किसान फसल बोया नहीं है, किसान बहुत परेशान है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
जो लोकल समस्याएं थी सरकार की, भारतीय जनता पार्टी के सरकार में किसान बहुत परेशान था, और किसान बाहुल्य क्षेत्र तीन विधानसभाएं हैं, तीनों में हमने काफ़ी बढ़त किया है।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
तो किसान व्यापारी भाई शहर में भी हम अच्छा चुनाव लड़े हैं, शहर उत्तरी में भी अच्छा चुनाव लड़े हैं, और इसलिए Samajwadi party को जनता ने वोट दिया, फूलपुर की जनता Akhilesh yadav के कामों को पसंद किया।
हम्म। हम्म। ठीक है, बिल्कुल। तो लेकिन जिम्मेदारी आपके ऊपर बहुत बड़ी है क्योंकि फूलपुर एक वीआईपी सीट रही है शुरू से, जवाहरलाल नेहरू यहाँ पर तीन बार सांसद बन करके आए थे। अब आपके पास एक साल से भी कम का वक्त है यहाँ पर काम करने के लिए, जो वादे आपने किए हैं, जिन मुद्दों पर प्रचार आपने किया है, उसको एक सार्थक रूप देने के लिए, तो क्या कुछ आपकी प्राथमिकताएं रहेंगी और कितनी बड़ी चुनौती है क्योंकि वक्त बहुत कम है आपके पास?
जी जी। अब जो भी वक्त तक जनता ने हमको दिया है, उसमें मैं Samajwadi party के जो नीति रीत है उस हिसाब से काम करूंगा, जितना भी विकास कर पाऊंगा जनता के बीच में रहूंगा, Samajwadi party के कार्यकर्ताओं का और नेताओं का और क्षेत्र का सम्मान करूंगा और जो भी होगा क्षेत्र का विकास करूंगा।
हम्म। हम्म। लेकिन दो चुनौतियां हैं आपके सामने, एक तो ये कि जो वादे आपने किए हैं उन्हें लेकर जनता के बीच जाएं और उन्हें पूरा करें, क्योंकि एक साल का वक्त है जनता में संदेश देने के लिए कि आप वाकई गंभीर हैं उसके प्रति। और दूसरा, जो गठबंधन यहाँ से शुरू हुआ है उसको लेकर के भी आपको जमीनी स्तर पर काम करना पड़ेगा, बसपा, सपा और अगर हो सके तो कांग्रेस पार्टी।
जी जी। नहीं नहीं, मैं मैं जमीनी नेता था, संगठन में काम किया हूँ और सम्मान भी जनता का करूँगा और फूलपुर की जनता को बहुत बहुत आपके चैनल के माध्यम से मैं बहुत धन्यवाद और बधाई देना चाहता हूँ Samajwadi party के कार्यकर्ताओं को और बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ताओं को कि फूलपुर की जनता जो है वो जानती है और जितना भी समय है उनके लिए, जनता के लिए मैं अच्छे से अच्छे काम करने का कोशिश करूँगा।
तो ये दोनों चुनौतियां आपके सामने हैं। जी। जी। हम्म। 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 तो यानी कि बुआ और बबुआ का जो साथ है वो पसंद आ गया है यूपी की जनता को, और जो फूलपुर और गोरखपुर से सिलसिला शुरू हुआ है वो आगे बढ़ेगा।
अब इस पे हमारे राष्ट्रीय नेता निर्णय लेंगे, बाकी अगर ये होता है तो अच्छा रहेगा।
ठीक है। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जितनी भी पार्टियां जो एक विचारधारा की पार्टियां हैं, अगर एक हो जाए तो ये अच्छी बात है, अच्छा संदेश जाएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो इ, इन एक सालों में कौन-कौन से अहम मुद्दे रहेंगे आपके लिए नागेंद्र जी, क्योंकि आप खुद कह रहे हैं कि आपके पास भी वक्त कम है और चुनौती बड़ी है। कौन-कौन से मुद्दे रहेंगे जिन पर आप फोकस करेंगे ताकि 2019 के लिए संदेश जा सके?
मैं फूलपुर की जनता के लिए जो वहाँ पे किसान है, किसान बहुत परेशान है, वो काफ़ी फसल वहाँ पे बोई नहीं गई है।
हाँ।
जैसे एक ढोकरी गांव है, वहाँ पे करीब 20 एकड़ ज़मीन किसानों ने बोया नहीं, सिर्फ साड़ और लीलगाय की वजह से।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं इसके लिए आ, करने का मतलब आंदोलन करूंगा और डीएम के यहाँ, एसडीएम के यहाँ, जहाँ भी जो भी होगा, जिस सरकार में मौका मिलेगा तो मैं सदन में भी, लोकसभा में भी सवाल उठाने का काम करूंगा कि वहाँ के किसान कम से कम अपनी खेती तो बो सके, लीलगाय और साड़ से मुक्ति मिले।
हम्म।
और जो भी किसानों की समस्याएं हैं, आलू जो है सड़क पे फेंका है किसान, उसकी भी लड़ाई लड़ूंगा कि भाई किसानों को उचित मूल्य दिया जाए।
हम्म। ठीक।
अब व्यापारी परेशान है जीएसटी वगैरह से, तो उसके लिए भी मैं सदन में बात उठाने का काम करूंगा।
हम्म। चलिए, बहुत शुक्रिया आपका नागेंद्र जी हमसे बातचीत करने के लिए। आपको शपथ लेने जाना होगा और हम आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे।
जी जी जी।
आपने अपनी बात रखी National Voice के दर्शकों के सामने, इसके लिए बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुभकामनाएं फिर से एक बार।
जी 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 जी।